सबको जय मसीह की। और इस वीडियो में मैं आपको तीन प्रकार की जीभों के बारे में बताने वाला हूँ, यानी कि मुंह से निकले शब्दों के बारे में। परमेश्वर का वचन बताता है, जब हम भजन संहिता 120 अध्याय वचन तीन को पढ़ते हैं तो वहाँ पर झूठ बोलने वाली जीभ के बारे में बताया गया है। उसमें लिखा है, हे छली जीभ, तुझको क्या मिले और तेरे साथ और तेरा क्या अधिक किया जाए। परमेश्वर के वचन में लिखा है उलटफेर की बातें करने वाली जीभ के बारे में। जब हम नीति वचन दस अध्याय वचन इकतीस को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, धर्मी के मुंह से बुद्धि टपकती है, पर उलटफेर की बात कहने वाले की जीभ काटी जाएगी। अब हम परमेश्वर के वचन में से चंगा करने वाले जीभ के बारे में पढ़ेंगे। जब हम नीति वचन बारह अध्याय वचन अठारह को पढ़ते हैं, उसमें लिखा है, ऐसे लोग हैं जिनका बिना सोच विचार का बोलना तलवार के समान चुभता है, परंतु बुद्धिमान के बोलने से लोग चंगे होते हैं। अब हम परमेश्वर के वचन में से चुगली करने वाली जीभ के बारे में पढ़ेंगे। जब हम नीति वचन 25 अध्याय वचन 23 को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, जैसे उत्तरी वायु वर्षा को लाती है, वैसे ही चुगली करने वाले से मुख पर क्रोध छा जाता है।